क्या देश का धनपती वर्ग याने धनी वर्ग का एक तपका सड़े हुए अलू जैसा है जी हाँ जम्मु काश्मेर के राजपाल सत्तपाल मलिक का तो यही मानना है उन्होंने कहा कि देश के धनी वर्ग का एक तबका सड़े हुए आलू जैसा है और उन्होंने कहा कि उन्में समाज के प्रती कोई समयतन शीलिता नहीं है राजबाल का यह भी कहना था कि इस देश में जो धनाड वर्ग है उसका एक बड़ा तबका खासकर कश्मीर मेनेता और नोकरशा सभी अमीर हैं वे एक रुपे का भी धर्मार्द काम नहीं करते उन्होंने कहा आप इसे बुरे तरीके से नहीं लें मैं उन्हें इन्सान नहीं सड़े हुए अलू मानता हूँ एक पत्रकार ने जब मलिक से यह है पूछा कि देश का सबसे धनी व्यक्ति अपनी बेटी की शादी में 700 करोड खर्च करता है क्या वह कोई धर्मार्द कारे करता है इसके जवाब में राचपाल ने कहा वह धर्मार्द काम नहीं करता लेकिन देश के धन में इजाफ़क करता है